दोस्तों, आपकी सिलाई मशीन कितनी भी महंगी हो, कितनी भी अच्छी हो, अगर आपका bobin case ठीक नहीं है तो आपकी सिलाई बहुत ही ख़राब आएगी और आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत परेशानी का सामना करना होगा। कई बार क्या होता है, हमारी मशीन बहुत ही अच्छी होती है और मशीन में कोई भी कमी नहीं होती, पर bobin case ख़राब होने की वजह से हमारी सिलाई सही नहीं आती है। इस वजह से हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। और क्या होता है, कई बार हमें सही bobin case होते हुए भी हमें नई bobin case लाना पड़ती है। पर दोस्तों, bobin case में ख़राब कुछ भी नहीं होता है। इसको आप चाहें तो घर बैठे बहुत ही आसानी से सही कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको ट्रिक बताऊंगा ख़राब bobin case को घर बैठे कैसे सही करें बहुत ही आसान तरीके के साथ। तो ये मैंने जो आपको बॉबिन दिखाई है तो ये अमरेला मशीन की है। तो जो मैं आपको तरीका बताऊंगा bobin case सही करने के लिए, चाहे अमरेला मशीन की bobin case हो चाहे छोटी हाफ शटल मशीन हो, दोनों के लिए आप इसी तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं हूँ अकील खान और आप देख रहे हैं Akeel fashion designer. तो देखिए, इस bobin case में ख़राब क्या होता है, ख़राब तो इसमें कुछ भी नहीं होता है। इस पर एक ये देखिए पत्ती लगी होती है, तो ये पत्ती मैं भी आपको खोल कर दिखाऊंगा। एक पेच ये होता है और एक पेच ये होता है, दो पेच से ये पत्ती रुकी होती है। तो देखिए, इस पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, कई बार क्या होता है हमारा धागा बिल्कुल ढीला हो जाता है, बिल्कुल फ्री हो जाता है। उसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो देखिए, ये हमने धागा पकड़ रखा है, तो अगर हम इस तरीके से धागे को खींचेंगे तो हमारी bobin case वहीं रहेगी और धागा खींचता रहेगा। ये देखिए, तो इस bobin case में धागा इतना फ्री हो चुका है कि हम अगर धागा पकड़ रहे हैं तो bobin case हमारा वहीं रह जा रहा है। इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये देखिए बॉबिन घूम रही है इसकी। तो उस पर क्या होता है, आप आप में से बहुत सारे लोग ये वाले पेच कस देते हैं, बहुत ज़्यादा कस देते हैं, ये वाला पेच भी कसते हैं, बहुत ज़्यादा टाइट पेच कस देते हैं, फिर भी ये हमारा धागा फ्री रहता है और टाइट नहीं होता है। तो इस केस में आप क्या करें, ये पत्ती होती है, इस पत्ती को हमें सही करना होता है। तो देखिए, हम इस नट को कितना भी कस देंगे, कितना भी कस देंगे, फुल कस देंगे, फिर भी ये हमारा धागा बिल्कुल फ्री रहता है। इस तरीके से bobin case में खिंचता रहता है। तो देखिए, हमें सबसे पहले क्या करना होगा, हमें इस पत्ती को अलग करना होगा, इस पत्ती को बाहर निकालना होगा। तो ये वाले जो पेच हैं, इनको आप पेचकस की मदद से इस तरीके से घुमाएंगे यहाँ से, ये दोनों पेच। और देखिए, एक चीज़ आपको एक ट्रिक और बता देता हूँ, अगर आपके पास पेचकस नहीं है किसी वजह से, तो ये देखिए ये वाली जो पटली होती है यहाँ पर जो लगी होती है, तो इसकी मदद से हम पेच खोल सकते हैं। तो देखिए इसमें इस पर देखिए साइड से सपोर्ट दी गई है, इसकी सपोर्ट, इसी की मदद से हम दोनों पेच खोल सकते हैं इस तरीके से। तो बहुत ही सिंपल और आसान है। ये देखें, उसके बाद जब पेज जब खुल जाते हैं तो आप अपने नाखून की मदद से भी इस तरीके से घुमा सकते हैं इनको। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं मेरे हाथ में दोनों पेज मैंने खोल दिए हैं इसके, इस तरीके से देख सकते हैं आप। तो इनको हम बहुत ही एहतियात के साथ, बहुत ही सावधानी के साथ रख देते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। तो देखिए, अब ये हमारी पत्ती अलग हो चुकी है, क्योंकि इसी पत्ती की वजह से ही हमारा धागा फ्री होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पत्ती खोलने के बाद यहाँ को कपड़ा ले लेंगे।
तो उस कपड़े से यहाँ इसकी हम सफाई कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हम कपड़ा लेकर सफाई कर देंगे इसकी यहाँ पर इस तरीके से। कई बार यहाँ पे कचरा भर जाता है। और उसके बाद ये देखिए पत्ती का जो अंदर वाली साइड है जो छिपी हुई रहती है, इसको हम साफ़ करेंगे और यहाँ पर ऑयल लगा देंगे पहले हम यहाँ पर। उसके बाद ये जो पत्ती दिख रही है आपको, उभरा हुआ भाग है, उठा हुआ भाग है, उसको ऊपर रखते हुए इस तरीके से हम पकड़ेंगे। तो देखिए हमने इस तरीके से पकड़ना, ध्यान से देखें तो इस वाले हाथ से हम इस तरीके से पकड़ेंगे, जैसा कि देख सकते हैं इस तरीके से इसका शेप उठा हुआ है ऊपर को। तो जो साइड नीचे थी उसको हम नीचे रखते हुए इसको इस तरीके से अपनी दोनों उंगली की मदद से दबाएंगे इसको अंदर को। इतनी ज़ोर से भी नहीं दबाना है कि ये पत्ती टूट जाए और इतनी धीरे भी नहीं दबाना है कि पत्ती थोड़ी मुड़े ना। तो हमको थोड़ा सा इसको दबाकर मोड़ना होता है, क्योंकि चलते चलते ये पत्ती कई बार सीधी हो जाती है, इस वजह से धागा यहाँ से लूज़ हो जाता है, ढीला हो जाता है। तो जब हम इसको इस तरीके से घुमाएंगे तो इसका शेप थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा घुमाने की वजह से। जब हम दोबारा से कसेंगे इसको तो हमारा धागा बिल्कुल सही चलेगा, टाइट, बिल्कुल न्यू बॉबिन हो जाएगी। तो आपको इस तरीके से ये जो दोनों सिरे दिख रहे हैं, इन सिरों को इस तरीके से दबाएंगे और थोड़ा सा इसको पहले के हिसाब से इसको मोड़ देंगे, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे एक बार। तो आप चाहे इस तरीके से भी दबा सकते हैं, एक अंगूठा बीच में लगा सकते हैं इस तरीके से, और ये वाली उंगली और ये वाली उंगली इस तरीके से आप दबा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दबाने के बाद हम दोबारा से इसको कस देंगे यहाँ पर। तो देखिए हमने ये पत्ती ले लेना है और जो पत्ती की उठी हुई साइड है उसको ऊपर रखते हुए और ये होल से होल मिलाने हैं। तो जैसा कि ये देखिए पत्ती में और बॉबिन में एक बड़ा होल है, एक छोटा होल है, तो इस तरीके से आप मिलाते हुए इस तरीके से रखेंगे और यहाँ इस तरीके से मिलाएंगे, यहाँ इस तरीके से, यहाँ पर इस तरीके से सेट रखेंगे जहाँ सेट आ रही है, और इस तरीके से, और यहाँ पर जो बड़ा वाला पेंच है तो बड़े वाले होल में लगाएंगे इस तरीके से, बड़ी सावधानी के साथ, क्योंकि ये कई बार गिर भी जाता है। तो यहाँ पर आपको जल्दबाजी नहीं करनी है। तो मैं तो लगाते टाइम सबसे पहले एक नाखून की मदद से इस तरीके से घुमा लेता हूँ इसको, यहाँ पर बाद में पेचकस लगाता हूँ। कई बार पेचकस में पेचकस से गिर भी जाता है, तो इस तरीके से घुमा लेंगे, इस तरीके से घुमाएंगे यहाँ पर दो तीन बार, उसके बाद पेचकस की मदद से आप कस देंगे इसको, ठीक है। तो देखिए ये रुक चुका है। तो देखें इस तरीके से हम पेचकस से घुमाएंगे इसको, ये देखें। तो देखिए अब ये सेट आ चुकी है, इस तरीके से देख सकते हैं। उसके बाद अभी हमने फुल नहीं कसना है, दूसरा वाला पेच भी लगा देना है, छोटा वाला पेच है जो, इस तरीके से कस देंगे इसको भी, ये देखें। तो बहुत ही आसानी से यहाँ पर ये पेच कस जाते हैं। तो हमें दोनों को एक साथ कसते हुए चलना है, एक पेच को पहली बार में नहीं कसना है, पहले बड़े वाले पेच को घुमाएंगे, जब पत्ती रुक जाएगी उसके बाद दूसरा वाला पेच लगाएंगे इस तरीके से, और इन दोनों पेच को हम इस तरीके से कस देंगे, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को छोड़कर अभी बिल्कुल भी ना जाएं, क्योंकि अभी लास्ट में मैं आपको एक बहुत ही काम की चीज़ बताने वाला हूँ।
तो देखिए अभी हमारे पेच दोनों कस चुके हैं, ठीक है। अभी जो कुछ देर पहले मैं आपको दिखा रहा था, जब मैं धागा पकड़ रहा था तो ये जो बॉबिन होती है जिसमें हम धागा भरते हैं, ये इसके अंदर घूम रही थी और धागा हमारा उड़ जा रहा था और वो पूरा bobin case हमारा नीचे रह जा रहा था, ऊपर नहीं उठ रहा था। अब आप देख सकते हैं, ये देखिए धागा पकड़ रखा है मैंने, तो अब ये बिल्कुल टाइट हो चुका है धागा। तो इस तरीके से आप ये प्रॉब्लम घर बैठे सॉल्व कर सकते हैं, आपको कहीं भी दुकान पर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको ध्यान रखना है, जितना जितना टाइट धागा bobin case से आ रहा है उतना ही टाइट आपको यहाँ से कर देना है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, अमरेला मशीन जो होती है, तो अमरेला मशीन में ज़्यादा टाइट धागे नहीं चलाए जाते हैं, मीडियम चलाए जाते हैं। तो ये जो मैंने आपको प्रॉब्लम बताई है तो ये दोनों bobin case के लिए है, चाहे अमरेला मशीन की bobin case हो चाहे छोटी मशीन हाफ शटल मशीन की हो, तो दोनों को आप इसी तरीके से बहुत आसानी से संभाल सकते हैं।